जैसे कि हमने बात की कि आपको अपनी वेबसाइट के लिए कंटेंट क्रिएट करते चले जाना है और हमारे पास लिमिटेशन भी नहीं है कि हम कम पेजेस क्रिएट करें या हमारे पास जगह की कमी है या टाइम की कमी है, हम अनलिमिटेड पेजेस क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो पसंद करते हैं कि वो सिंगल पेज वेबसाइट्स बनाएं। अब सिंगल पेज वेबसाइट्स का क्या मतलब है? सिंगल पेज वेबसाइट ऐसी वेबसाइट्स हैं जिसमें सिर्फ एक ही पेज होता है। अगर आपने कभी ऐसी वेबसाइट देखी हो जो आप क्लिक करें तो उसी पेज के नीचे स्क्रॉल करके वो सेक्शन में चले जाते हैं, जिस तरह से आप मेन्यू पे क्लिक करते चले जाते हैं आप नीचे और स्क्रॉल करते चले जाते हैं। तो ये वेबसाइट्स देखने में अच्छी लगती हैं, लेकिन इनका नुकसान भी है एक। वो नुकसान इस तरह से है कि SEO point of view से वो कंटेंट हैंडीकैप्ड होते हैं, मतलब कि उसमें कंटेंट ज़्यादा नहीं डाला जा सकता। अब हमने चूँकि गूगल को अंडरस्टैंड किया है कि गूगल आपका कंटेंट इंडेक्स करता है और उसके बाद लोगों को दिखाता है। जब आपकी वेबसाइट का एक ही पेज होगा तो गूगल उस एक ही पेज को इंडेक्स कर सकेगा और वो एक ही पेज आपकी हर सर्विस को एक्सप्लेन कर रहा होगा। सिंगल पेज वेबसाइट उन वेबसाइट्स के लिए ठीक है या उन बिजनेसेस के लिए ठीक है जिनकी शायद एक ही सर्विस हो, या अमूमन आपने देखा होगा कि कभी कोई कॉन्फ्रेंस पेज हो या कॉन्फ्रेंस की वेबसाइट हो या कोई इवेंट हो तो लोग सिंगल पेज वेबसाइट यूज़ करते हैं जिसमें सारी की सारी इन्फॉर्मेशन एक ही पेज पे दे दी जाती है। बिजनेसेस के लिए ये सिंगल पेज वेबसाइट्स बिल्कुल ठीक नहीं है। मैंने ये आपको बताना मुनासिब इसलिए समझा कि हमने एक तरफ जहां ये बात की है कि हमने मज़ीद पेजेस क्रिएट करने हैं और पेजेस क्रिएट करने चाहिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन आपको ऐसे लोग भी मिलेंगे या ऐसे क्लाइंट्स भी मिलेंगे जो आपसे शायद ये बहस करें कि भाई हमें तो सिंगल पेज वेबसाइट चाहिए। तो आपको ये पता होना चाहिए कि सिंगल पेज वेबसाइट में आपको मसला होगा SEO करने में भी और क्लाइंट को बिजनेस भी नहीं मिलेगा। अगर आप पेजेस क्रिएट नहीं करेंगे, अगर आप राइट इन्फॉर्मेशन राइट पेज पर नहीं डालेंगे, अगर आप सिर्फ सब कुछ होम पेज पे रख देंगे तो अल्टीमेटली एक्सपीरियंस अच्छा नहीं होगा और आपके पास बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन डालने की जगह भी नहीं होगी। तो क्यों हम खुद को लिमिट करें जब हमारे पास वर्चुअली अनलिमिटेड जगह है कि हम मज़ीद पेजेस भी क्रिएट कर सकते हैं, हम मज़ीद टाइम भी स्पेंड कर सकते हैं। तो हमारे पास जब लिमिट ही नहीं है तो हम खुद से क्यों लिमिट करें। तो being a marketer, being a digital marketer, आपको चाहिए कि आपके पास जितनी भी जगह है आप उसको कैप्चर करते चले जाएं और उस पर जो है आप अपनी इंफॉर्मेशन क्रिएट करते चले जाएं। सिंगल पेज वेबसाइट्स का मुवाजना आप एक स्टूडियो अपार्टमेंट से कर सकते हैं। एक स्टूडियो अपार्टमेंट में क्या होता है कि सब कुछ एक ही जगह पे अवेलेबल होता है। आपका किचन, आपका बेडरूम, आपका डाइनिंग रूम, आपका टीवी लाउंज, सब कुछ एक ही जगह पे अवेलेबल होता है और वो अगर किसी एक ने रहना है या किसी ने थोड़ी देर के लिए रहना है तो वो ठीक बात है, लेकिन अगर आप फैमिली के साथ रह रहे हैं या अगर आपको ज़्यादा चीज़ें उसमें बढ़ानी हैं तो आपको कमरे चाहिए। इसी तरह से आपको वेबसाइट पे भी जगह चाहिए जहाँ पर आप इंफॉर्मेशन ऐड कर सकें, जहाँ पर आपका क्लाइंट आपसे आके बात कर सके, आपकी राइट इन्फॉर्मेशन देख सके। तो कोशिश करें कि सिंगल पेज वेबसाइट से अवॉइड करें, क्योंकि अच्छी वेबसाइट के लिए या अच्छी seo के लिए आपको वेबसाइट पे कंटेंट क्रिएट करना पड़ेगा। अगर आपसे कोई इस बात पे ज़िद करता है कि सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करें या सिंगल पेज वेबसाइट मैनेज करें, तो आपने उनको ये समझाना ज़रूर है कि सिंगल पेज वेबसाइट्स पे seo अच्छी नहीं हो सकती, क्योंकि उस पर आपके पास गुंजाइश नहीं है।